डिटेन की एक एजनसी ने सर्वे किया जो पाया गया कि जो स़ोजल मीडिया इन्फ्यूंसर हैं वहाँ पर इस समय वर्क कर रहे हैं यानि इंग्लेंड लंडर योके में वहाँ पर जो भी गुंपनि है वह उनको तफचा के नुसार पेएंट कर रही यानी उनको उनकी तफच रहेगा वो भी ज्यादा मिलेगा कहा जारे जो गहरी तुचा वाले लोग है उनकी जो पेमेंट हर महीने बनती है वो एवरेज के तौर पर देखा गया तो उनकी हर महीने स्पॉंसरशिप बनती है 60-70 रुपय महीन और हम इसको कंपेर करेंगे गोरी तुचा वाले लोगों से उनकी हर महीने बनती है 57 परसंट जादा गहरी तुचा वाले लोगों यानि कि एक तरह से यह racism हो गया white versus black का इस report को publish किया गया है guardian के दुआरा और एक agency है जिसका नाम है 7-6 agency इसमें बताया ज़र है कि जो वहाँ पर black influencer है या फिर east asia influencer है जैसे कि हम लोग इंडिया हो गया और भी जो जितने reason में आते हैं उनको मिल रहा है इस समय 700 pound इस sponsorship के तौर पर वहाँ जो white influencer है उनको मिल रहा है average के तौर पर 1600 pound इस तरह की news पहली बार सुनने को मिल रहा है आपको क्या लगता है इस खबर के बारे में आप हमें comment box में बता सकते हैं आप सभी लोगा धन्यवाद आप हमें telegram channel पर जोइन कर सकते हैं thank you for watching